Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूँ एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ क्लास थर्ड की हिंदी की किताब वाणी से पाठ 11, एक जादुई पिटारा। ये एक कविता है जिसके अंदर हम पिटारे के बारे में जानने वाले हैं। ये पिटारा क्या है, इसे जादुई पिटारा क्यों बोला जा रहा है, ये सारी जानकारी आपको इस कविता को पढ़ने के बाद मिलने वाली है। आइए इस कविता को पढ़ते हैं। Channel friends at the rate preparation पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। देखिए, ये जो पिटारा है जिसे हम लोग संदूक या फिर बक्सा भी बोलते हैं, कुछ इस टाइप का आपको यहाँ चित्र देखने को मिलता है। आप लोगों के घर में भी ज़रूर कुछ ना कुछ बक्सा या डब्बा या फिर बॉक्स यानी इस टाइप का कुछ ना कुछ पिटारा ज़रूर हुआ होगा। और आपने भी कभी ना कभी स्कूल के किसी असाइनमेंट में, किसी प्रोजेक्ट के अंदर आप लोगों ने भी ज़रूर किसी बॉक्स को बनाया होगा, जैसे कि इस चित्र में आप देख सकते हो। इस टाइप का आपने कभी ना कभी किसी बॉक्स को बना के अच्छे से डेकोरेट ज़रूर किया होगा। ठीक है, तो इस तरह का संदूक आपने कभी ना कभी देखा भी होगा और खुद से बनाया भी होगा। तो इस कविता के अंदर भी एक संदूक के बारे में, एक बॉक्स के बारे में है, जो कि यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। चलिए कविता पढ़ते हैं और पूरी जानकारी लेते हैं कि भी किस टाइप का ये पिटारा है, इसे जादुई पिटारा क्यों बोला जा रहा है। एक पिटारा हमने खोला, उसमें से निकला गप्पू गोला। इस कविता, कवि की, कविता के अंदर जो कवि हैं वो आपको बताते हैं कि एक पिटारा यानी एक बक्सा हमने खोला और जब हमने इसे खोला तो उसमें से एक गप्पू गोला निकलता है। यानी पिटारा का अर्थ यहाँ पे क्या है, एक तरह का बक्सा आप कह सकते हो, या फिर आप कह सकते हो एक तरह का संदूक कह सकते हो। संदूक, बक्सा, बॉक्स, ठीक है, इस टाइप की चीज़ को हम लोग पिटारा भी बोलते हैं। अच्छा, और जब इसे खोला गया तो उसके अंदर से एक गोलाकार एक चीज़ निकला है जिसे यहाँ पे कवि बोलते हैं, वो क्या है, गप्पू है, यानी कि गप्पू गोला। इस टाइप का एक गोल चीज़ एक यहाँ पे हमें जो देखने को मिल रही है, ये इस पिटारे को जब खोला जाता है, जैसे कि ये दो बच्चे इस पिटारे को खोलते हैं तो उसके अंदर से गप्पू गोला निकलता है। गोले पर जब बांधी सुतली, और ये जो गोला है इस पर जब सुतली बांधी जाती है, सुतली का अर्थ होता है बच्चों कोई धागा, यानी इसमें कोई धागा बांधा जाता है या कोई सुतली बांधी जाती है, तो आगे बताया जा रहा है गोले पर जब बांधी सुतली लगा नाचने बन कठपुतली। और जब इसमें धागा बांधा गया है, इस टाइप का जो गोला है इसके ऊपर अगर आप धागा बांधे तो ये नाचने लग जाता है। कैसा नाचता है, जैसे कोई कठपुतली हो। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कोई गुड़िया है जिसके अंदर कोई धागा वागा बंधा होता है और उसे लोग नचाते हैं, उसी तरह से ये जो गोला है ये भी नाचने लग जाता है। यानी कि ये कहने के लिए तो गोला है, लेकिन अभी ये क्या बना हुआ है, एक तरह का कठपुतली बना हुआ है। कठपुतली एक तरह की गुड़िया होती है जिस पर धागा बंधा हुआ होता है, जिससे लोग उसे नचाते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होगी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं।
कठपुतली ने गाड़े खूंट। अब जो कठपुतली है जब उसको नचाया गया तो उसने क्या किया, खूंटे गाड़ दिए। जैसे आप लोगों ने कहीं ना कहीं खेत में या फिर अपने गांव में या फिर ऐसी जगह पे जहाँ जानवर बंधे होते हैं वहाँ पे आपने खूंट ज़रूर देखे होंगे। खूंट क्या होता है, लकड़ी का एक टुकड़ा होता है जिसे ज़मीन में थोड़ा सा गाड़ दिया जाता है और यहाँ पे एक रस्सी बांध करके किसी जानवर को बांधा जाता है। तो जब इस कठपुतली को सो नचाया गया तो देखा गया नचाने के बाद हमें ये मिला कि उस कठपुतली को जब नचाया गया तो एक तरह से जैसे खूंट गाड़ते हैं वैसे ये ज़मीन में जा कर के गड़ गया। उसमें निकले 900 ऊँट। और ये जो कठपुतली है जो कि खूंट बन करके ज़मीन में जब गड़ गया तो इसमें से 900 ऊँट निकले। कितने ऊँट? 900, यानी कि 900 जो है कैमल्स ये आपको देखने को मिल रहे हैं कि इसमें बहुत सारे ऊँट निकले। मतलब एक तरह का एक जादुई बक्सा ही हो गया जिसके अंदर सबसे पहले तो ये गप्पू गोला था और गप्पू गोला को जब सुतली यानी धागा बांधा गया तो ये नाचने लगा और इस तरह से नाच रहा है जैसे कि भाई ये कठपुतली हो। और नाचते नाचते इस कठपुतली जो है वो एक खूंट की तरह गड़ गई, यानी कि ज़मीन में धंस गई। और जब उसमें से धंसने के बाद उसमें से 900 ऊँट निकली, एक दो नहीं बल्कि 900 ऊँट उसमें से निकला। तो इसलिए यहाँ बोला जा रहा है कठपुतली ने गाड़े खूंट, जो कठपुतली है उसमें उसने खूंट की तरह गाड़ दिया और उसमें से 900 ऊँट निकले। उन ऊँटों पर हुई सवारी। और जितने भी 900 ऊँट हैं यानी कि 900 कैमल्स जो आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं चित्र में, देखो कुछ ऊँट तो आपको यहाँ सामने दिखाई दे रहे हैं और बहुत सारे ऊँट यहाँ पे पीछे भी दिखाई दे रहे हैं। यानी कि इन 900 ऊँट पर जब लोगों ने सवारी करी तो उसके बारे में बताया जा रहा है कि उन ऊँटों पर हुई सवारी, यानी कि ये जितने भी ऊँट हैं यानी बहुत सारे जो ऊँट हैं इन पे सवारी की गई, यानी इस पे बैठ करके लोगों ने जब यात्रा करी यानी सवारी की तो मिला राह में एक सुपारी। और जब लोगों ने इस पे यात्रा करी तो रास्ते में एक सुपारी मिली, जो पान के साथ लोग खाते हैं ना, उस सुपारी की बात की जा रही है। जैसे ये चित्र आपकी किताब में भी आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। तो जब इस पे सब लोगों ने सवारी करी तो सवारी करने के बाद लोगों को रास्ते में सुपारी मिली, ठीक है। सुपारी वही होता है जो लोग पान के साथ खाते हैं, ठीक है। तो वो सुपारी उन लोगों को रास्ते में मिली। उसी सुपारी को जब काटा और जब लोगों ने इस सुपारी को खाने के लिए इसे काटा, ठीक है, सुपारी समझ में आ गया होगा, पान के अंदर डाल के जो खाया जाता है उसकी बात की जा रही है। और जब लोगों ने इसे काटा यानी इस सुपारी को खाने के लिए जब इसे काटा गया उसमें निकला 9 मन आटा, यानी कि जब इस सुपारी को काटा गया तो इसके अंदर से आटा निकला। और आटा कितना, 9 मन। जैसे हम लोग आटा या फिर किसी भी अनाज को तोलने के लिए हम लोग किलोग्राम यानी केजी का इस्तेमाल करते हैं, तो पुराने ज़माने में लोग किसी भी सामान को तोलने के लिए जब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यानी बहुत ज़्यादा मात्रा में जब कोई सामान होता है तो उसे मन में तोला करते थे। तो ये जो आटा है बहुत सारा इसमें आटा निकला, पूरे के पूरे 9 मन आटा निकला इसके अंदर, यानी कि बहुत सारा आटा आप कह सकते हो कि सुपारी को जब काटा गया तो इसमें से बहुत सारा आटा, जैसे कि आप यहाँ देख देख पा रहे हो जैसे एक बादल बादल बन गए, बल्कि इसमें से ये आटा निकला है जिसकी वजह से ये इस टाइप का हो। कई बार आपके घर में भी आटा गिर जाता होगा तो आटा फैल जाता होगा, वैसे ही इसमें से नौ मन जब आटा गिरा निकला तो ये बहुत सारी जगह पे फैल गया, ऐसा लग रहा है जैसे कि बादल बन गए हो, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं। उस आटे पर नारियल फोड़ा, और ये जो आटा गिरा हुआ है इस आटे के ऊपर लोगों ने नारियल फोड़ा। नारियल जब हम घर में पूजा पाठ करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, नारियल फोड़ते हैं। और नारियल हम लोग किसके ऊपर फोड़ते हैं, पत्थर के ऊपर फोड़ते हैं। फोड़ना यानी तोड़ना आप कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया गया, थोड़ा सा कविता उल्टी टाइप का है कि लोग, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, पत्थर के ऊपर नारियल फोड़ते हैं, लेकिन यहाँ जो कवि हैं जिन्होंने इस कविता को लिखा है वो बोल रहे हैं कि भी नारियल को किसके ऊपर फोड़ा गया, आटे के ऊपर फोड़ा गया। इसलिए लाइन भी लिखी गई है आपके लिए, पंक्ति भी लिखी गई है। उस आटे पर नारियल फोड़ा, उसमें निकल पड़ा एक घोड़ा। और जब नारियल को आटे के ऊपर फोड़ा गया तो उसमें से एक घोड़ा निकला, ठीक है। पहले तो देखो ऊँट निकले थे, ठीक है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जब हमने नारियल को फोड़ा और किसके ऊपर, आटे के ऊपर फोड़ा, तो उसमें से क्या निकला, एक घोड़ा निकला। देखो इस घोड़े की बात की जा रही है, है ना। जब नारियल को फोड़ा गया तो नारियल में से एक घोड़ा निकला, जैसा कि आप यहाँ पे इस घोड़े को आप देख रहे हैं, आपको देख करके पता लग रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि इस जादू पिटारा में आगे क्या-क्या चीजें हो रही है। घोड़े को जब एड़ लगाई, अब ये जो घोड़ा है इसे चलाने के लिए जैसे लोग बोलते हैं ना चल मेरे घोड़े, इस तरह से उसको बोलते हैं एड़ लगाना। तो जब लोगों ने इसको एड़ लगाई, ठीक है, तो आसमान ले पहुंचा भाई। तो ये जो घोड़ा है इतनी तेज चला, इतनी तेज चला, जैसे लग रहा है चल नहीं रहा हो, ऐसा लग रहा है जैसे उड़ गया हो, है ना। ऐसा नहीं लग रहा है जैसे चल रहा हो, बल्कि ये घोड़ा ऐसे चल रहा था जैसे उड़ गया हो। और ये कहाँ लेके गया, हमें आसमान पर लेके गया। यानी कि घोड़े को बोला चल मेरे घोड़े, इस तरह से एड़ लगाई तो ये जो आसमान पे जाके पहुंच गया हमारा ये घोड़ा। इसलिए यहाँ बोला जा रहा है घोड़े को जब एड़ लगाई आसमान ले पहुंचा भाई। ये जो घोड़ा हमें कहाँ लेके पहुंच गया, आसमान में लेके पहुंच गया। जैसे कि आसमान में आप लोग जानते हो चांद होते हैं, तारे होते हैं, तो ये आसमान तक हमें ये घोड़ा लेके पहुंच गया। पाया वहां एक गुब्बारा। जब हम लोग आसमान पहुंचते हैं तो आसमान में क्या होता है, एक गुब्बारा मिलता है, ठीक है। अब कहोगे सर आसमान में गुब्बारा, हाँ बिल्कुल, जैसे आप लोग कोई गुब्बारा उड़ाते हो तो वो कहाँ जाता है, आसमान में जाता है। तो ये जो हम लोग घोड़े पे बैठ के जब आसमान पहुंचते हैं तो कभी बोलता है कि भाई वहाँ पे क्या मिलता है लोगों को, एक गुब्बारा मिलता है, ठीक है। अब इस गुब्बारा में क्या है, आगे बढ़ते हैं। जिस पर छेद थे बारह, और इस गुब्बारा के ऊपर बारह छेद बने हुए थे। ज़्यादातर आपने सुना होगा कि गुब्बारा में अगर छेद हो जाए तो गुब्बारा क्या होता है, फट जाता है। लेकिन ये भाई अनोखा गुब्बारा है जिसके अंदर पूरे के पूरे बारह छेद हैं। अगर आप गिनती करोगे तो आपको पता लगेगा कि यहाँ पे क्या है, पूरे के पूरे बारह छेद हैं, ठीक है। एक अलग टाइप का गुब्बारा है जो कि फटा नहीं है, बल्कि इसमें हमें बारह छेद देखने को मिलते हैं, जिसे आप गिन भी सकते हो।
एक छेद पे था स्टेशन, और इनमें से एक छेद के ऊपर, जैसे कि आप यहाँ चित्र में देख रहे हो कि इनमें से एक छेद के ऊपर क्या था, स्टेशन बना हुआ है, है ना, जिसमें से आप देख रहे हो ये ट्रेन आ रही है, ट्रेन के डब्बे दिखाई दे रहे हैं आपको। तो यहाँ आपको बोला जा रहा है एक छेद पर था स्टेशन, इनमें से एक छेद के ऊपर क्या था, स्टेशन था। तो वो स्टेशन होता है, स्टेशन होता है, लेकिन कविता को थोड़ा ताल देने के लिए एक तरह से कह सकते हो, यहाँ स्टेशन को कुछ इस तरह से ई से स्टार्ट किया गया, ई से नहीं होता स्टेशन, स से ही होता है, लेकिन थोड़ा सा इसको एक तरह से ताल बनाने के लिए, पढ़ने में अच्छा लगे बच्चों को, इसलिए स्टेशन बोला जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो उस एक छेद में से स्टेशन निकलता है, ठीक है। अब स्टेशन में क्या होता है वो पढ़ते हैं। जिस पर खड़ा हुआ था इंजन, और उस स्टेशन के ऊपर क्या था, इंजन खड़ा था, यानी कि एक रेलगाड़ी खड़ी थी जिसका इंजन हमें देखने को मिल रहा है। उस इंजन को धोया ऐसे, उस इंजन को धोया ऐसे, उसमें निकल पड़े दो भैंसे। और ये जो स्टेशन है जिसमें आप लोग ट्रेन देख रहे हैं, इंजन देख रहे हैं, उसको जब धोया गया, अच्छे से साफ सफाई की गई, तो उसमें से ट्रेन जो चल पड़ी, और जब ट्रेन इस तरह से चली कि उसमें से दो भैंस निकल पड़े। जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे हो, दो भैंस आपको देखने को मिल रहा होगा। यानी कि स्टेशन पर की अच्छी सी सफाई की गई तो ट्रेन चल पड़ी, और ट्रेन में से क्या हुआ, दो भैंसे निकले, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जैसे आप चित्र में देख रहे हैं इस तरह से यहाँ इसमें से भैंसे निकले। अब इसके बारे में थोड़ा और आगे पढ़ते हैं। भैंसे लाकर जोता खेत, और जब भैंसों को ला करके खेत जोता, जोतने का मतलब होता है एक तरह से खेती करना। जब खेत खाली होता है तो उसमें फसल वगैरह उगाने से पहले, बीज डालने से पहले उसे जोता जाता है। तो उसी के बारे में बोला जा रहा है कि भैंसों को ला करके, यानी ये दो भैंसें, इनके पीछे हल लगा करके खेतों को जोता गया ताकि लोग खेती वगैरह कर सके। तो उसी के बारे में बताया जा रहा है कि भैंसे लाकर जोता खेत, नाज हुआ बारह सौ सेर। देखो अनाज होता है, ठीक है, शब्द क्या है, अनाज। तो कविता को थोड़ा सा और भी लय में बनाने के लिए, एक अच्छा लगे पढ़ने के लिए, तो अनाज को यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, नाज बोला जा रहा है, यानी कि आ को खा लिया गया एक तरह से। तो यहाँ बोला जा रहा है नाज हुआ बारह सौ सेर, यानी कि जब खेती की गई इसमें बारह सौ सेर अनाज हुआ। देखो जिस तरह से स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि किलोग्राम जो क्वांटिटी होती है बच्चे मेजर करने के लिए यूज़ करी जाती है यूनिट। अब पुराने ज़माने में लोग क्या करते थे, सेर यूज़ करते थे, मन यूज़ करते थे। तो यहाँ बोला जा रहा है कि बारह सौ सेर, ठीक है, जब खेती की गई तो उसमें से जो अनाज निकले वो कितने निकले, बारह सौ सेर अनाज निकले, यानी इतनी खेती हुई, यानी कि बहुत सारा अनाज इकट्ठा हो गया। जैसे आप इस चित्र में अनाज देख सकते हैं। अनाज क्या होता है, अब ये सोच रहे होगे, देखो गेहूं, धान, ये सब क्या होता है, अनाज होता है। यानी हमारे घर में जो आटा आता है या चावल आता है उससे पहले वो क्या होते हैं, धान के रूप में होते हैं, ठीक है, गेहूं के रूप में होते हैं, उसी को अनाज बोला जाता है, ठीक है। तो जब खेती की गई तो खेती करने पर हमें यहाँ पे क्या बारह सौ सेर अनाज हुआ। चलो अब आगे बढ़ते हैं।
खा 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 नाज हुए दीवाने, और जिस जिसने इस अनाज को खाया, यानी इसके अंदर से जिन्होंने खेती होने के बाद जो अनाज निकले उसका जो भी पकवान बना के लोगों ने खाया, वे सब दीवाने हो गए, यानी कि बड़े खुश हो गए। उन सबको ये अनाज बहुत पसंद आने लग गया, है ना। जब हम कहते हैं ना कोई हमें पसंद आ जाता है, हम उसके दीवाने हो जाते हैं, तो अनाज खा के लोग अनाज के दीवाने हो गए खा खा कर, यानी कि लोगों ने कई बार खाया, एक बार नहीं बहुत बार खाया। जैसे कि ये दो इंसान दिख रहे हैं आपको, इन दोनों ने भाई खूब अनाज खाया और खा खा करके इनको अनाज इतना पसंद आ गया कि ये सब अनाज के दीवाने हो गए। चले चाल बेहद मस्ताने, और इतने खुश हुए अनाज खा करके कि इनकी जो चाल हो गई वो अब बदल गई। अब इनकी चाल कैसे हो गई, मस्तानी चाल हो गई, मतलब बहुत मज़ेदार चाल हो गई। जैसे कि आप देख रहे हो बहुत अलग तरीके से ये दोनों चल रहे हैं, इसलिए यहाँ बोला जा रहा है कि इनके जो चाल हैं बड़े मस्ताने हो गए। ठीक है, तो ये थी आपकी कविता जिसके अंदर हमने जाना कि एक पिटारे के अंदर, यानी एक ऐसा पिटारा जिसमें बड़ी अलग-अलग चीज़ें निकल रही थी, है ना, जिसके बारे में हमने जाना। तो कैसी लगी आपको ये कविता, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। ये जो जादुई पिटारा था सचमुच जादुई था, क्योंकि इसमें से पहले तो गप्पू गोला निकलता है, फिर गप्पू गोला को जब हम रस्सी बांध देते हैं तो भाई इसमें से ये जो गप्पू गोला है ये नाचने लग जाता है, ऐसे जैसे कठपुतली हो। और नाचने के बाद आगे क्या हुआ कि भाई ये खूंट की तरह गड़ गई, फिर उसमें से भाई बहुत सारे ऊँट निकले, पूरे 900 ऊँट निकले। फिर रास्ते में लोगों को सुपारी मिलती है, फिर सुपारी के बाद आपको पता लगा कि भाई सुपारी के बाद हम जब आगे बढ़े तो उसमें से हमें आटा नहीं मिला। और आटा के बाद क्या हुआ कि भाई जब उस आटा के ऊपर नारियल फोड़ा गया तो नारियल फोड़ने के बाद आपको पता लगा कि उसमें से घोड़ा निकला, और घोड़े ने हमें कहाँ तक की सैर करवाई, आसमान की सैर करवाई भी। और वहाँ हमें एक गुब्बारा देखने को मिलता है, और उस गुब्बारा में पूरे के पूरे बारह छेद हमें देखने को मिलता है, और जिसमें से एक छेद में से एक ट्रेन निकलती है। जब हम स्टेशन की सफाई करते हैं तो भाई ट्रेन में से क्या होता है, दो भैंसे निकलते हैं, और उनसे लोगों ने जब खेती करी तो भाई उसमें क्या हुआ कि बहुत सारा अनाज निकला, पूरा बारह सौ सेर अनाज निकला। और लोगों ने जब उन अनाज का कुछ पकवान बना के खाया तो लोग बड़े ही दीवाने हो गए उस अनाज के। ठीक है, तो ये थी आपकी एक छोटी सी कविता जिसे आप लोगों ने ज़रूर एंजॉय किया होगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूँ। और साथ के साथ मेरा ये चैनल जो मेरे friends at the rate preparation है, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। इसके साथ साथ मेरा एक और चैनल है, सेकंड चैनल है, जो कि मेरे नाम से है, मिस्टर कृष्णा शाह, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी यहाँ मैं यहाँ वीडियो डालूँ तो आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है, तो thanks for watching, bye bye.